बच्चों, पिछले सेशन में हमने जाना था भाषा और बोली में अंतर। आज हम लिपि के बारे में पढ़ेंगे। लिपि किसे कहते हैं? तो भाषा को लिखने की विधि को लिपि कहा जाता है। विश्व भर में अनेक प्रकार की भाषाएँ बोली जाती हैं। तो उन भाषाओं को लिखने के लिए भी अलग अलग लिपियों का प्रयोग किया जाता है। जैसे हिंदी भाषा को देवनागरी लिपि में लिखा जाता है, उर्दू को फ़ारसी में, अंग्रेज़ी भाषा की लिपि को रोमन में लिखा जाता है, पंजाबी की लिपि को गुरुमुखी में लिखा जाता है। तो इस प्रकार हम कहेंगे कि भाषा को लिखने के लिए जो चिन्ह निर्धारित किए गए हैं उसे लिपि कहते हैं। व्याकरण। व्याकरण किसे कहते हैं? तो बच्चों, व्याकरण वह शास्त्र है जिसके द्वारा हम भाषा के नियमों को जानते हैं, समझते हैं और शुद्ध रूप में पढ़ना, लिखना व बोलना सीखते हैं। तो भाषा कोई शब्दों का समूह या लड़ी नहीं होती, बल्कि उसकी एक व्यवस्था होती है। इससे शब्द एक दूसरे के साथ व्यवस्थित रूप से जुड़े हुए होते हैं कि अर्थ अपने आप निकलने लगता है। भाषा की व्यवस्था के नियमों को जानने के लिए और वाक्यों को शुद्ध रूप से बोलने और लिखने के लिए व्याकरण सहायक होता है। इस दृष्टि से व्याकरण भाषा के स्वरूप की विस्तृत जानकारी देता है। व्याकरण में भाषा से संबंधित कुछ नियम भी होते हैं। तो व्याकरण एक प्रकार का शास्त्र है जिससे भाषा की शुद्धता का ज्ञान होता है और व्याकरण को सीखने के बाद मनुष्य भाषा को सही रूप में बोलने, पढ़ने और लिखने और समझने लगता है। अध्ययन की सुविधा के लिए व्याकरण को चार भागों में बांटा गया है। फर्स्ट वर्ण विचार, सेकंड शब्द विचार, थर्ड पद विचार एंड फोर्थ वाक्य विचार। तो हम वर्ण विचार पर अध्ययन करेंगे। वर्ण विचार वर्ण विचार से हमें वर्णों के उच्चारण और बनावट का ज्ञान प्राप्त होता है कि वर्णों को किस प्रकार से बनाया जाता है, उनका उच्चारण किस प्रकार किया जाता है। शब्द विचार के अंतर्गत हम शब्दों की बनावट, शब्दों की उत्पत्ति तथा शब्दों के उच्चारण का अध्ययन करते हैं।
थर्ड, पद विचार। वाक्य में प्रयोग किए गए पदों का व्याकरण की दृष्टि से परिचय देना पद परिचय कहलाता है। जैसे वह जाता है, वह संज्ञा पद है, सर्वनाम है, पुल्लिंग या स्त्रीलिंग है। इसमें कौन सी क्रिया का प्रयोग किया गया है, सकर्मक क्रिया है या अकर्मक क्रिया है आदि। वाक्य विचार। वाक्य विचार के अंतर्गत वाक्यों के प्रकार, भेद, प्रयोग तथा रचना आदि के बारे में हम ज्ञान प्राप्त करते हैं। तो व्याकरण के बाद अब हम जानेंगे साहित्य। साहित्य किसे कहते हैं? कि भाषा द्वारा ज्ञान की प्राप्ति होती है। साहित्य ज्ञान का एक बहुत बड़ा भंडार है। विज्ञान, नृत्य, कविता, संगीत, इतिहास आदि ये सभी विषय ज्ञान के भंडार हैं। इन सभी विषयों के संचित कोश को ही हम साहित्य कहते हैं। साहित्य का अर्थ है मानव कल्याण के लिए कार्य करना। तो हमने सीखा कि विषयों के संचित या एकत्रित कोश को ही साहित्य कहते हैं। अब हम बात करेंगे मानक और अमानक भाषा। तो भाषा के विकास के साथ साथ कभी-कभी वर्णों के लिखने के ढंग में परिवर्तन होने लगता है। एक ही वर्ण को दो प्रकार से लिखा जाने लगा, यानी कि जैसे जैसे भाषा के विकास के में भाषा भाषा का विकास होने लगा, ठीक उसी प्रकार वर्णों को लिखने में भी परिवर्तन आने लगा। तो वर्णों का एक रूप बनाए रखने के लिए इन वर्णों का एक निश्चित रूप निर्धारित करना आवश्यक हो जाता है। तो भाषा का एक रूप बनाए रखने के लिए भाषाविदों ने भाषा के जिस रूप को स्वीकारा वह मानक भाषा कहलाती है। कहने का तात्पर्य यह है कि अब वर्णों को दो प्रकार से लिखा जाने लगा है, लेकिन अलग-अलग लिखने के पश्चात भी उन दोनों का रूप एक ही होना चाहिए, उन दोनों का एक ही अर्थ निकलना चाहिए। इसलिए भाषा का एक रूप बनाए रखने के लिए भाषाविदों ने जिस भाषा को स्वीकारा वह मानक भाषा कहलाती है। आइए देखते हैं अमानक और मानक शब्द। हिंदी हाफना, ना के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग किया गया है। चंचल, चंचल, आरंभ, माँ, इसके स्थान पर भी अनुस्वार का प्रयोग किया गया है। भक्त भक्त, गए गए, पत्ता पत्ता, संबंध संबंध। दोनों का अर्थ एक ही है, किंतु लिखने का तरीका अलग है। तो बच्चों, आज हमने जाना लिपि किसे कहते हैं, व्याकरण व्याकरण के भाग चार भाग होते हैं, साहित्य और मानक भाषा। अब हम आपको नेक्स्ट सेशन में प्रश्नोत्तर और एक्सरसाइज कराएँगे। आज बस इतना ही।